हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है Stephen Boltzmann ke niyam से Newton ke sitlan niyam का निगमन। ठीक है, चलिए इसका निगमन करेंगे किस प्रकार होगा है। Newton ka sitlan niyam क्या था? Newton ke sitlan niyamanuसार यदि पिंड के ताप तथा बाह्य वातावरण के ताप में अंतर कम होता है तो पिंड के ठंडे होने की दर पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर के अनुक्रमानुपाती होती है। रिपीट करता हूं मैं, Newton ke sitlan niyamanuसार यदि पिंड के ताप, पिंड के ताप तथा बाह्य वातावरण के ताप, पिंड का ताप और बाह्य वातावरण के ताप में अंतर कम होता है तो पिंड के ठंडे होने की दर होती है पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर के अनुक्रमानुपाती होती है। ठीक है, देखिएगा अब हम आगे इस नियम को निगमन करेंगे, किस प्रकार करेंगे। यदि मान लीजिए यदि पिंड के ताप टी व वातावरण के ताप टी नॉट में अंतर बहुत कम है, यानी कि T is equal to T naught plus delta T. ये क्या है, टी क्या है यहाँ पर पिंड का ताप है, वा, वातावरण के ताप क्या है, वातावरण का ताप है टी नॉट। डेल्टा टी किसके लिए आया है, डेल्टा टी इसलिए आया है क्योंकि तापमान अंतर बहुत कम हो, इसलिए हमने डेल्टा टी ले लिया है। ठीक है, T is equal to T naught plus delta T. तब Stephen Boltzmann के नियम अनुसार, Stephen Boltzmann के नियम में हमने ये पढ़ा था एच इज इक्वल टू क्या होता है, सिग्मा टी की power four minus T naught की पावर फोर। तो हमने इसी को टी की वैल्यू हमारे पास है T naught plus delta T, तो इस वैल्यू को हम इसमें यहाँ पर पुट करेंगे तो ये आएगी H is equal to sigma T naught plus delta T की whole power four minus T naught की पावर फोर, ये है। ठीक है, अब हम ये क्या करेंगे, यहाँ पर पूरे में से टी नॉट कॉमन लेंगे, हमारे क्या हुई है यहाँ पर one plus delta T upon T naught हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टी नॉट है नहीं है, यहाँ पर था। ठीक है, इसको whole power four minus one बचेगा यहाँ पर। लेकिन हम इसका प्रसार करेंगे द्विपद प्रमेय से, इस वाले पार्ट का one plus delta T upon T naught की होल पावर फोर का इसका प्रसार करेंगे तो हमारा आएगा इतना आएगा one plus four delta T upon T naught. अगर हम इसको मैथमेटिकल सॉल्व करेंगे तो इस इतनी वैल्यू आएगी हमारी, किसकी वैल्यू, इतने की वैल्यू इतनी आएगी। अगर इस वैल्यू को हम पुट करते हैं इसी में तो क्या आएगा, सिग्मा टी नॉट की पावर फोर, यहाँ पर वैल्यू पुट किया हमने यहाँ पर one plus four delta T upon T naught minus one, ये प्लस माइनस वन कट गए तो हमारे पास क्या बचा, H H is equal to four sigma T naught की पावर क्यूब डेल्टा टी। तो यानी कि ये वाला पार्ट है हमारा four sigma T naught cube, तो इसको क्या मान लेंगे, कांस्टेंट मान लेंगे, तो एच प्रोपोर्शनल हो जाएगा डेल्टा टी के। देखिएगा, अर्थात पिंड से ऊष्मा हानि की दर पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर डेल्टा टी, यानी कि पिंड का ताप देखिएगा ये क्या था, पिंड का ताप टी था, वातावरण का ताप टी नॉट था, तो इनका अंतर निकालेंगे, इसको इधर भेज देंगे तो हो जाएगा T minus T naught is equal to delta T हो जाएगा। तो बात कर रहा है यहाँ पर पिंड से ऊष्मा हानि की दर पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर, दोनों का अंतर T minus T naught delta T होता है। तो हमारे ये डेल्टा टी निकला है, तो कह रहा है ये पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर डेल्टा टी के अनुक्रमानुपाती होती है। पिंड से ऊष्मा हानि की दर होती है जो पिंड तथा वातावरण के ताप में अंतर के अनुक्रमानुपाती होती है। यही Newton ka sitlan niyam कहलाता है। यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। यही हमारा क्या था, डेरिवेशन था न्यू Stephen Boltzmann के नियम से Newton ke sitlan niyam का निगमन। हमने Stephen Boltzmann का नियम दिया था ये, उससे हमने क्या प्रूफ कर दिया, न्यू, Newton ka sitlan का नियम हमने प्रूफ कर दिया आसानी से। देखिएगा इस टॉपिक को यहाँ पर फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।